वेलकम तो ओनलाइन स्टेडी क्लासेस, स्टेंडर्ट फिप सब्जेक्ट एवियस तो स्टुडेंट्स, तोडें वी अर गोग तो स्टार्ट नम्पर 6 तोपिक नेम इस दे जर्नी ओफूद, ठीक है, एवियस का हम लेसन 6 सब स्टार्ट करेंगे दे जर्नी ओफूद इस चैप्टर का नेम है, दे जर्नी ओफूद, इत मिंस की, जो फूड का मिंस क्या होता है, भोजन हमारा जो है, खाना भोजन, उसकी यादरा, मिंस यह इस लेसन में हम जो पढ़ेंगे, कि टोटल फूड के बारें पढ़ेंगे, कि जो हमारा फूड है, कैसे तैयार होता है उसके कैसे processing होती है वो सारा का सारा जो knowledge है वो हमें इस chapter में gain करने को मिलेगा तो चलिए पढ़ना start करते हैं इसे the journey of food begins with the growing of crops ठेक है तो क्या कहना चाहरा है यह बताना चाहरा है the journey of food begins with the growing of crops की जो food की यात्रा है जो भूजन की यात्रा है भूजन तयार होने की जो process है वो कहां से शुरू होती है growing of crops growing का meaning होता है बढ़ना और crops का मतलब होता फेशल तो फेशलों के बढ़ने से इसका जो start होता है ठीक है lesson में आपको काफी सारी pictures related दिखेंगी और उससे भी हमें समझने में help मिलेगी it goes through many stage before it reach us as food before we read about this stage let's read how to process of growing crop begins तो यहां पर जो introductional part है कि फसल के बढ़ने के साथ में ही इसकी जो general है food की वो start होती है ठीक है और यह कई सारी stage में divided होती यह कई सारी steps steps में पूरा होता है अलग-अलग पढ़ाओं में it means की ठीक है और उससे पहले जो हमारे पास आने से पहले farming की विभिन जो पड़ाव हैं farming के खेती के तो खेती के जो अलग-अलग विभिन प्रकार है वह हमको read करना है तो first stage क्या है what is the first step preparing soil मिन्स मिट्टी तयार करना तो first look मिट्टी तयार करना सबसे basic काम होता है हम गाउं में रहते हैं सहरों में भी रहते लेकिन हमें आसपास समय सा देखने मिलता है की first look की भुवाई से पहले मिट्टी को तयार करने की प्रक्रिया सबसे पहले शुरू की जाती है ठीक है this picture is related with आप इस पिक्चर से देखे समझ सकते हैं आप इसको रीट करते हैं पराग्रप को दप्रोसेस ऑफ लुसिंग एंड टर्निंग दस्वाइल इसकाल्ड प्लॉगिंग ठीक है कि जो प्रक्रिया है किसकी लुजनिंग एंड टर्निंग तो लुजनिंग का मतलब होता है मिट्टी को धीला करना ठीक है क्योंकि सकते जमीन पर तो बुवाई नहीं कि जा सकती ठीक है उसके लिए मिट्टी की नमी होना ज़रूरी है और मिट्टी नरम ह होना ज़रूरी तो क्या किया जाता है उसको जो हल की सहता से उसे क्या किया जाता है लुजनिंग एंड टर्निंग मिन्स उसको धीला किया जाता है प्लस उसको मोडा जाता है अलट पलट कर या जाता है किसको soil को मिन्स मिट्टी को तो यह जो process है वो क्या कहलाती है plugging ठीक है मिट्टी की अल्टी पल्टी करना या उसे धीला करना ही plugging कहलाता है it loosens the soil and make it airy so that the root are able to penetrate deeper and breathe तो क्या होता है कि जब मिट्टी को alert पलट देते हैं ठीक है और उसको धीला कर देते हैं तो वो हमें help करता है ठीक है it loosens the soil and make it airy so that the root are able to rent it deeper तो क्या करता है अगर मिट्टी को पलट दे जाती है तो उससे क्या होता है कि मिट्टी में काफी सारे space हो जाती है जब जुताई करी जाती है उसके बाद में तो उससे क्या होता है वो मिट्टी में अंदर तक के चले जाती है उसके deep तक के चले जाती है Plogging improve the water holding capacity of soil Plogging is done by a wooden or an iron plug With the help of bullocks In big field it is done by tractor ठीक है तो actual में क्या होता है कि ये जो process है हम Plogging देख रहे हैं मिल्स इसके जुताई करना कि खेतों की जुताई होती है उससे क्या होता है कि खेतों की जुताई करने से जो हवा होती वो मिट्टी के अंदर तक के चले जाती है Second thing क्या होता है जब मिट्टी खुल जाती है तो उसमें अधिक से अधिक पानी जमीन की भूमी तक के अंदर तक के चला जाएगा जो की फसलों के लिए और ज़्याद अच्छा है जितनी जमीन की या भूमी की या मिट्टी की च्छमता है क्यापेसिटी है कि वो पानी को सोक सकती तो पानी जल्दी जल्दी अंदर जा सकता है तो वह बहुत ज़रूरी होता है हले सब्सक्राइब की जता है और जूताई का काम है वह किससे जता है हाल्स से क्या जता है ठीक है किससे क्याता है व ere और यहां बनेन हैं दो नों टाइब कि होते हैं जो पहले से शीप करते हैं तो फ़ीस स्थाइब होता ही खी है यहां पर यह बता एक जूर्फ हूत LIKE भी बने होते हैं या फिर क्या होते हैं आयरन के बने होते हैं जिनको फ्ल्ट стр जेता है जो हल्ब को क्या कहता है ठीक है और वो किस की साहता चलते हैं या तो ब्लक्स जो बैलों की साहता से या फिर ट्रेक्टर की हल्प से इसका मिन से है कि जब खेतों की जुताई हो जाती है तो उसके बाद कहा जाते हैं soil is levelled, soil को levelled कहाता है, मिंस जो मिट्टी के बड़े-बड़े dhealay बन जाते हैं, ठीक है, अलट-पलट जुताई करने बाद में कई मिट्टी के बड़े-बड़े धीले होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, तो उसको एक लेवल मिलाया जाता है, ठीक है, तो मिट्टी को समान रुप से लेवल किया जाता है, किसके साथ से लेवलर के, और जो लेवलर है, वो किस से बनता है, वो एक लकड़ी की दक्ती होती है, उससे वो बनता है, तो उससे क्या मिट्टी का समान रुप से भिक्वर जाता है, जैसे कि यहाँ पर देख रहा है कि समान रुप से मिट्टी फैला जाती है, लेवलर की हल्प से, ठीक है, और इससे क्या होता है, लेवलर करने से जो हवा है, और वो पानी है, वो मिट्टी के अ जो फैल आवे उसके बाद में उसको पानी डाला जाता है जब इनको गिली करने के लिए तो समान रुप से चारुतरा फैल जाता है तो इसके लिए उसको लेवल किया जाता है next जो paragraph है इससे related forming से sowing seed means बुवाई करना बीजों की बुवाई करना sowing का मतलब होता है बुवाई and seeds मतलब होता है बीज तो बीजों की बुवाई करना अब इस picture में आपको एक किसान दिख रहा है former जो की बुवाई कर रहा है the process of planting seed in the soil is called showing की जो प्रक्रिया है planting means रोपन करना ठीक है जो फसलों का रोपन करने की जो process है जो seed के दारा means जो बीजों की क्या कहलाती है वो showing कहलाती means बुवाई कहा जाता है उसको ठीक है it is either done by hand or with the help of seed drill this seed shown must be healthy and of good quality after sewing a wooden board is drawn over the field to cover the scattered seeds with soil तो क्या होता है कि यह जो प्रक्रिया है किसकी बीजों की बुवाई की तो यह soving कहलाती है और जब बीजों की बुवाई की जाती है ठीक है का बीज होता है जो अच्छी क्वालिटी का और स्वस्थ होना चाहिए गुड क्वालिटी का अगर हम बीज लगाएंगे तो उससे फसल हमेसा अच्छी होगी और अगर बीज में ही क्वालिटी नहीं हो फसल अच्छी नहीं हो सकती है ठीक है आर फिर उसके बाद में क्या क्याजाता है कि जब भूः हो जाती है तो उसके बाद में Update के तक्ति के सायता से खेतों को एक बार फिर से cover की जाता है मिटी से बीजों को ढग दिया जाता है मिटी से अलट पलट वीडिंग, ठीक है, there are many unwanted plant that grow along the main crop, अब वीडिंग का meaning होता है, निडाई करना, निराई या निडाई, हम जो local language में उसको निडाई कहते हैं, कि चलो खेत की निडाई करना, तो उसका मतलब यह होता है, कि जो कुछ unwanted जाड़िया, यह फसलों के बीच में कई सारे पौद है, कच तो क्या कहोता है, कि जो हमारे plants होते हैं, जो हमारे फसल होती है, उसके बीच में कई बार क्या होता है, unwanted, जो गयर जरूरी कचरा होता है, वो उगाता है, जो मुख्य फसल के बीच में, तो these unwanted plants are known as wheat, तो यही जो unwanted means गयर जरूरी पौदे जो होते हैं, उससे क्या कहा जाता है weeds कहा जाता है तो क्या होता है कि कई सारा जो कच्रा होता है या ज़ाड़या होती है फसलों के बीच में उग जाती है ठीक है और इसे निकालना बहुत जरूरी हो जाता है ठीक है खाद पानी होती है यह लगता है प्लांट में जाता है और फिर क्या होता है कि हमारे Interestingly चोख नहीं होते हैं ठीक है तो यह होता है और इसी को निकालने के जो प्रसक्स este उसको वीडिनक कहा जाता है ठीक है cavalON कि असिइन फश्ट आइजेक साइड साइड कर यूजड तो प्रोटेक्टिंग द्रो गूर इन इंसेक्ट विच केन हाम दें इंसेक्ट ठीक है तो पैस्टिसाइट का मेनिंग होता है कीटनाशक ठीक है इंसेक्ट इंसेक्टिसाइट का मेनिंग भी होता है कीटनाशक या कीडे मारने वाली दवा हम बोलते हैं तो पैस्टिसाइट और इंसेक्टिसाइट ठीक है लिख्लक अपक्ट high gracch बड़राही फसल उसको सुरक्षित करने के लिए इनका यूस क्याता है किट नाश집 को का पेस्टिक साइट कर शोते हैं हॉथे मतलब कीट मतलब मतलब कीड़े जो स्लों के कानी किड़ी होते हैं ञिकर नहीं तो उन्हें कहा जाता है जो फसलों को बरबाद कर देती है ठीक है और क्या करती है फसलों को नुक्सान पहुचाती तो ऐसे फसलों को बचाने के लिए फसलो को कीड़ और ग्हून से कई तरह के कीड़ पतंगी होते हैं उन से बचानेके लिए खेतों मैं क्या क्या रहता है पेस्टीसाइड या इन्सक्कट साइट का छ्षड काता है में से कीड़े मारने वाली दवा या कीटे नाशकों का छेड़काव फसलों पर किया जाता है जिससे हमारी फसले सुरक्षित रहें आ इरिगेशन का मतलब वता है सिच्च अब यहां देख रहें बूरव्य वर्टर फॉल्पिं की हेल्प से चे Metroid वथीख्त होटी छोने से पानी जो प्रक्रिया होती है किसकी वाटरी प्लांट इनकी जो प्रक्रिया होती है खेतों में उसी जो process को क्या कहला चाता है irrigation कहला ता सीचाई पौधों में पाइंडालना है खेतों में पुले रूपए होते हैं फसलों के सीचाई करने की process होती है वो irrigation कहलाती है या सीचाई कहलाती है The soil has to watered or irrigated properly depending on the crop being be grown too little or too much water can kill the crop थेक है तो जब क्या किया जाता है जमीन जो हमारे खेतों में पानी दिया जाता है एरिगेटेट क्या जाता है ठीक है यहने सीचाई करी जाती है कुल मिला कि जब हम चाय कुवों से करें बोर्वेल से करें या नहरों के सायता से जिस भी सायता से हम कि तुमें सिचाई करते हैं पानी पहुचाते हैं फसलों तक के तो यह पूरा पानी बहुत ज्यादा कम भी नहीं होना चाहिए बहुत ज्यादा भी नहीं होना चाहिए Too little or too much water can kill the crop क्या कहा गया है कि बहुत कम पानी और बहुत ज्यादा पानी से फसले मर सकती है तो जितनी मात्रा की जरूरत होती ही पानी की खेतों में उतनी ही मात्रा डालना जरूरी होता है Now, adding manure and fertilizer means खाद और उर्वर को का चड़काओ करना खाद और उर्वर खेतों में डालना manure or fertilizer are added to the soil to make it fertile manure or fertilizer manure means खाद fertilizer means उर्वर जो पौधों को बढ़ने के लिए हमारे फसलों को बढ़ने के लिए डाला जाता है यूरिया डी यह सारे जो है उर्वर रखें यह खाद होती जिनने फसलों को बढ़ने के लिए डाला जाता है manure is made from animal and plant waste वेरिस fertilizer are made from chemical like nitrogen and potassium तो जो खाद है ठीक है जो मैनिर है वो खाद कैसे बनती animal and plant waste animal waste मतलब होता है कि गुबर जो गाय बैल जितने भी जानवर होते हैं उनका जो वेस्ट होता है उनका गुबर होता है यह वेस्ट निकलता है उससे प्लस पेड़ पौदो पत्तियां इनका जो सूखा कचरा होता है उससे क्या के तयार कहता है खाद तयार की जाती जो देसी खाद होती है साथ ही में जो फर्टी लैजर होता है उर्वरक तो यह तयार होता है केमिकल से रासाइनिक प्रक्रियाद वर्ण त्वार इसको तयार किया है और जो लेशन रिलेटेड है फूड जर्नी और फूड आगे का लेक्चर हम आगे का जो टॉपिक है वो नेक्स चेप्टर में कवर करेंगे या नेक्स वीडियो में ओके थिंक्यू